डियर फ्रेंड्स, मैं Ramawatar Kantiwal आपके इस YouTube channel online English classes by Ramawatar Kantiwal में सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम इंग्लिश में लाइक वर्ड का यूज कैसे करें सीखेंगे। फ्रेंड्स, अभी भी जिन्होंने इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है वे पहले इसको सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियोज़ की जानकारी आपको सबसे पहले सही समय पर मिल सके। दोस्तों, जैसा कि स्क्रीन पर शो कर रहा है लाइक, और लाइक का मतलब होता है के जैसा या के समान। दोस्तों, इस प्रकार के हिंदी के वाक्यों में आपको या तो की तरह है, के तरह है, के समान इत्यादि शब्द दिए हुए मिलते हैं। दोस्तों, लाइक का यूज अंग्रेजी में कैसे करें, जैसा कि नीचे रूल बताया गया है, सबसे पहले सब्जेक्ट आता है और सब्जेक्ट के बाद में बी वर्ब। दोस्तों, अब ये बी वर्ब के रूप होते हैं is, am, are, was, were. दोस्तों, प्रेजेंट में इज, एम, आर और पास्ट में वाज वर काम में लेते हैं। दोस्तों, इस प्रकार के वाक्यों के अंत में जैसे मैंने अभी आपको बताया है, जैसे तरह है, के समान, जैसा, इस तरह से आता है, तो ये वाक्य प्रेजेंट टेंस में होते हैं। तो प्रेजेंट टेंस में होने की वजह से यहाँ पर इज, एम, आर काम में लेंगे और इज, एम, आर के पश्चात लाइक वर्ड काम में लेते हैं और लाइक के बाद में अदर वर्ड्स, अन्य शब्द काम में लिए जाते हैं। तो दोस्तों, ये इसका पैटर्न है। एक बार फिर से देखें, सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद में बी वर्ब यानी be verb is, am, are, उसके बाद में लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड, अन्य शब्द काम में लेंगे। जैसा कि एक एग्जाम्पल दिया हुआ है ऊपर, मैं आपके बड़े भाई के जैसा हूँ। दोस्तों, वाक्य को ध्यान से देखिए, वाक्य के अंत में के जैसा, तो पहले मैंने आपको बताया था लाइक का मतलब होता है के जैसा या के समान या की तरह है। इस तरह के वाक्य के अंत में देखने को मिलते हैं। तो पहले इसमें सब्जेक्ट आएगा मैं आई, और आई के बाद में बी वर्ब, बी के रूप इज एम आर काम में लिए जाते हैं। दोस्तों यहाँ सब्जेक्ट क्या है? आई, तो आई के साथ में एम आएगा और एम के बाद में लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड, आपके बड़े भाई, तो योर बिग ब्रदर, आपके बड़े भाई जैसा। I am like your big brother, मैं आपके बड़े भाई के जैसा हूँ। ये इसकी इंग्लिश में बनेगी। दोस्तों इसी पैटर्न के माध्यम से आज हम अंग्रेजी में वाक्य बनाने सीखेंगे। जैसा नीचे और भी कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, जिनमें पहला एग्जाम्पल, मेरा भाई मेरे दोस्त की तरह है। मेरा भाई मेरे दोस्त की तरह है। दोस्तों आप इस वाक्य के अंत में ध्यान से देखिए कि तरह है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसा, के समान या फिर की तरह है इत्यादि शब्द आते हैं। तो इसमें किसका यूज करेंगे? लाइक वर्ड का। तो उसमें सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा और वाक्य में सब्जेक्ट है मेरा भाई, तो सबसे पहले आएगा माय ब्रदर और सब्जेक्ट के बाद में बी वर्ब, और जिसके प्रेजेंट में काम में लिए जाते हैं इज एम आर. अब यहाँ सब्जेक्ट क्या है? थर्ड पर्सन सिंगुलर यानी एक वचन, तो एक वचन के साथ में इज काम में लिया जाता है और इसके बाद में लाइक, और लाइक के बाद में अन्य शब्द में क्या है? मेरे दोस्त, तो my friend. My brother is like my friend, मेरा भाई मेरे दोस्त की तरह है, या मेरा भाई मेरे दोस्त के समान है, या मेरा भाई मेरे दोस्त के जैसा है। इस तरह के वाक्य इसमें बनते हैं। दोस्तों इसी तरह से अपन अगला सेंटेंस लेंगे। अगला सेंटेंस है वो आपके पिता के समान है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है वो आपके पिता के समान है। दोस्तों इस वाक्य के अंत में के समान है, तो इसमें भी अपन लाइक का यूज करेंगे और लाइक का यूज करेंगे तो उसका पैटर्न क्या है? सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद में बी यानी इज एम आर प्लस उसके बाद में Like Like के बाद में अदर वर्ड काम में लिए जाते हैं। तो सबसे पहले सब्जेक्ट वो यानी वह है, तो सब्जेक्ट आ गया ही, और ही के बाद में इज एम आर, तो ही के साथ में इज काम में लिया जाता है। उसके पश्चात लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड आपके पिता, your father. He is like your father, वह आपके पिता के समान है, या वह आपके पिता के जैसा है, या वह आपके पिता की तरह है। इस तरह के वाक्य बनते हैं। दोस्तों अगला सेंटेंस है, तुम्हारी बहन मेरी बहन की तरह है। तुम्हारी बहन मेरी बहन की तरह है। तो इस वाक्य के अंत में भी क्या है कि तरह है, तो इसमें भी लाइक का यूज करेंगे। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट है तुम्हारी बहन, तो इंग्लिश में क्या होगा? Your sister. उसके पश्चात इज एम आर, तो यहाँ सब्जेक्ट क्या है? एक वचन, तो क्या आएगा? इज, और इज के बाद में लाइक वर्ड, और लाइक के बाद में अदर वर्ड मेरी बहन, तो my sister. Your sister is like my sister, तुम्हारी बहन मेरी बहन की तरह है, या तुम्हारी बहन मेरी बहन के जैसी है, या तुम्हारी बहन मेरी बहन के समान है। इस तरह के वाक्य ऐसे बनेंगे। दोस्तों अगला वाक्य लेंगे। अगला वाक्य है, वह तुम्हारी बहन की तरह है। अगला वाक्य है, वह तुम्हारी बहन की तरह है। इस वाक्य के अंत में भी क्या है? की तरह है, तो इस वाक्य में भी लाइक का यूज होगा। तो उसी तरह से सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा। सब्जेक्ट क्या है? वह है, तो सी, और सी के साथ में इज, इज के बाद में लाइक, और लाइक के बाद में तुम्हारी बहन, your sister. She is like your sister, वह तुम्हारी बहन की तरह है, या वह तुम्हारी बहन के जैसी है, या वह तुम्हारी बहन के समान है। दोस्तों इस तरह से इसका हिंदी में बनेगा। दोस्तों अगला सेंटेंस है, आप मेरी माँ समान हैं। आप मेरी माँ समान हैं। यहाँ अंत में क्या है? समान है, की तरह है, के जैसा, के जैसी इत्यादि। तो इसमें भी लाइक का यूज होगा। लाइक का यूज होगा तो उसमें सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट है आप, यू, और यू के बाद में इज, एम, आर, और यू के साथ में आर काम में लिया जाता है। उसके पश्चात लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड में मेरी माँ, तो my mother. You are like my mother, आप मेरी माँ समान हैं, आप मेरी माँ जैसे हैं। इस तरह से इसका बनेगा। दोस्तों अगला सेंटेंस है, मैं तुम्हारे भाई समान हूँ। मैं तुम्हारे भाई के जैसा हूँ, मैं तुम्हारे भाई की तरह हूँ, इस तरह का वाक्य है। तो इस वाक्य के अंत में भी क्या है? समान हूँ। तो इसमें भी हम लाइक का यूज करेंगे। तो उसी तरह से सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा और सब्जेक्ट है मैं, आई, और सब्जेक्ट के बाद में इज, एम, आर। तो आई के साथ में एम और एम के बाद में लाइक और लाइक के बाद में अन्य शब्द में तुम्हारे भाई, your brother. I am like your brother, मैं तुम्हारे भाई समान हूँ, या मैं तुम्हारे भाई के जैसा हूँ, या मैं तुम्हारे भाई की तरह हूँ। इस तरह से ये वाक्य बनेगा। दोस्तों इसके नीचे कुछ प्रैक्टिस के लिए सेंटेंस दिए हुए हैं होमवर्क के लिए। आप सभ्य व्यक्ति की तरह हैं। दूसरा है तुम मेरी छोटी बहन की तरह हो, मैं तुम तुम्हारी तरह हूँ। आप सीता की तरह हैं, वह आपके जैसी है। सभी वाक्यों के अंत में की तरह है, की तरह हो, की तरह हूँ, की तरह है, जैसी है, इस तरह का दिया हुआ है। तो इन सभी वाक्यों में लाइक का यूज होगा। तो हम इसी पैटर्न से बनाएंगे जैसा कि ऊपर बताया गया है। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद में बी यानी इज, एम, आर, उसके बाद में लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड का यूज करेंगे। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं इसका अभ्यास कि पहला सेंटेंस है आप सभ्य व्यक्ति की तरह हैं। तो इसमें पहले आएगा सब्जेक्ट you और यू के साथ में आर, आर के पश्चात लाइक और लाइक के बाद में अदर वर्ड में क्या है? सभ्य व्यक्ति, जिसको बोलते हैं civilised man, civilised. You are like civilised man.
अगला सेंटेंस है, तुम मेरी छोटी बहन की तरह हो। दोस्तों, इसमें सब्जेक्ट है तुम, यू, उसके पश्चात यू के साथ में आर, आर के बाद में लाइक, और लाइक के बाद में अन्य शब्द में क्या है, मेरी छोटी बहन, my younger sister. You are like my younger sister, तुम मेरी छोटी बहन की तरह हो। दोस्तों, इसी तरह से अगला सेंटेंस है, मैं तुम्हारी तरह हूँ। थोड़ा मिसप्रिंट है यहाँ पर, तुम्हारी है ये, मैं तुम्हारी तरह हूँ। दोस्तों, पहले सब्जेक्ट मैं, आई, और आई के साथ में एम आएगा, एम के बाद में लाइक, और लाइक के बाद में तुम्हारी your. I am like, और उसके पश्चात तुम्हारी तरह, तो you, I am like you. आप सीता की तरह हैं, you are like Sita, आप सीता की तरह हैं। वह आपके जैसी है, वह आपके जैसी है। शी इज लाइक यू, वह आपके जैसी है। इस तरह से दोस्तों ये कुछ होमवर्क यानी अभ्यास के लिए सेंटेंस दिए हुए हैं जो इस तरह से हैं। दोस्तों कमेंट अवश्य करें आपको ये वीडियो कैसा लगा, और कोई समझ में नहीं आया हो तो आप कमेंट में अवश्य लिखें। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.